हाई फ्रेंड्स अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बल आइकन दबाएं प्रशी मंत्राले ने भी माना नोट बंदी ने किसानों को किया बरबाद कांग्रेस अद्यक्ष राहूल गांधी ने किसानों पर नोट बंदी के असर से जोड़ी खबर का हवाला देते हुए बुद्वार को प्रधान मंत्री नरिंदर मोधी पर हमला बोला और दावा किया कि अब केंद्रिय क्रशी मंत्राले ने भी मान लिया है कि नोट बंदी से क्रशकों की कमर तूट गई है गांधी ने ट्विटर पर एक खबर शेयर करते हुए कहा नोट बंदी ने करोडों किसानों का जीवन नश्ट कर दिया है अब उनके पास बीच खाद खरीदने के लिए परियाप्त पैसे भी नहीं है लेकिन आज भी मोधी जी हमारी किसानों के दुर्भाग्ये का मजाक उडाते हैं अब उनका क्रशी मंत्राले भी कहता है कि नोट बंदी ने किसानों की कमर तूट गई है कॉंग्रेस अध्यक्ष ने जो खबर शेयर की उसके मताबिक वित्त मंत्राले से संबंदित 27 संस्थिये समीती को सौपी रिपोर्ट में क्रशी मंत्राले ने कहा है कि नोट बंदी का किसानों पर बूरा असर पड़ा है नोट बंदी के बाद नगदी की कमी हो गई जिससे किसान रभी और खरीव की फसल के लिए बीच खाद नहीं खरीच सके उधर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश में चुना प्रचार के दौरान गत मंगलवार को कहा था कि देश से ब्रष्टा चार की दीमक को साफ करने और बैंकिक प्रनाली में पैसा वापस लाने के लिए नोट बंदी जैसी कड़वी दवा का उपियोग क विपक्षी नोट बंदी को दुर्भाग्य पून करार देता है और सरकार इसे फायदे मन बताती क्रशी मंत्राले ने अपनी एक रिपोर्ट में कहा है कि नोट बंदी के फैसले से किसानों पर बहुत बुरा असर पड़ा है जिसके चलते संसत की एक 27 अमिती की बैठक में क् रगदी की कमी के चलते लाकों किसान रभी सीजन में बुआई के लिए बीच खाद नहीं खरीच सकते जिससे किसानों पर काफी बुरा असर पड़ा है क्रशी मंत्राले रिपोर्ट संसदिय समीती को सौपी है क्रशी मंत्राली ने संसदिय समीती से कहा कि जब नोट बंदी हुई थी तब किसान अपनी खरीव की पैदावार बेच रहे थे या फिर रभी फसलों की बुआई कर रहे थे किसानों को ऐसे टाइम में कैश की बहुत जरूरत होती है लेकि उस टाइम कैश के दिक्कत को लेकर किसान बीच और खाद नहीं खरीद पाए मंत्राले ने बताया कि कैश के किलत के चलते राश्ट्रिय भीज निगम के लगबग एक लार्ट अथाईस हजार क्विंटल गेहुं के बीच नहीं बिक पाए हाला कि सरकार ने बाद में गेहुं के बीच खरीदने के लिए 1500 रुपे के पुरानी नोटों के इस्तमाल की चूट दे दी थी क्रशी मंत्राले की रिपोर्ट में कहा गया कि इस चूट के बाद भी बीच के बिक्री में कोई खास तेजी नहीं आई थी उधर मंत्राले ने समित्धी के समक्ष नोट बंदी के तारिफ करते हुए अपनी रिपोर्ट में कहा कि नोट बंदी के बाद क्वार्टर में रोजगार के आंकडों में बढ़ोतरी दर्ज की गई थी MP में बोले मनमोहन रिमोर्ट से नहीं चलती थी मेरी सरकार पूर्वे प्रधान मंत्री मनमोहन सिंग ने आज बुद्वार को चुनावी राज्य मध्य प्रदेश के इंदौर में केंद्र और राज्य की बीजीपी सरकार पर निशाना साथते हुए वादा खिलाफी करने का आरोप लगाया केंद्र सरकार पर रोजगार का वादा पूरा नहीं करने का आरोप लगाया प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के आक्रामक तेवर और उनके भाशर में विपक्षी नेताओं के किलाव बयान बाजी पर प्रधान मंत्र पत की गरीमा के बारे में पूछे जाने पर मनमोहन सिं और वहां खूब बोलते हैं, जो ठीक बात नहीं है, उन्हें पद की गरीमा रखनी चाहिए। नोट बंदी पर बोलते हैं, पूर्वि प्रधान मंत्री मनमोहन सिंग ने कहा, मैंने पहले ही सांशद में कहा था, कि यह संगठित लूट का हिस्सा है, जबकि GST पर उन्होंने कहा, कि इसे बगैर पूरी तैयारी और खास योजना के साथ लागू किया गया। दस साल तक केंदर में UPA सरकार का नितर्थ्व करने वाले मनमोहन सिंग ने खुद को रिमोट सरकार कहे जाने की बात को खारिच करते हुए कहा, कि हमारी सरकार की कोशिश यह थी, कि सबको साथ लेकर चला जाए, हम सबको साथ लेकर चले, यही कारण रहा कि सरकार और मोधी सरकार पर हमला करते हुए कहा कि 2014 में मोधी ने हर साल देश में दो करोड नौकरी देने का वादा किया था लेकिन आज वहे वादा पूरा नहीं किया जा सका। मोधी जी ने हर किसी के बैंक खाते में 15-15 लाक देने का वादा किया था लेकिन इस बारे में क्या हुआ मोधी सरकार ब्रष्टा चार को बढ़ावा दे रही है। के समस्या पूरा करने में नाकाम रही है। राजे में व्यापम जैसा महा घोटाला हुआ। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार ने कभी भी किसी भी सरकार के साथ बेदबाव नहीं किया। हमने मद्यप्रदेश के साथ कभी भी भी भाव नहीं किया। शिवराज सिंग चोहान इसके गवा है। राफिल दील को लेकर पूर्वे प्रदान मंतरी ने केंदर सरकार को निशाने पर लिया और कहा कि राफिल मामला दाल में काला ही काला नजर आता है। इसकी निस्पक्ष जाच की जानी चाहिए। जाच के लिए जेपी सी गठित की जाए राफिल को लेकर कॉंगरेस अध्यक्ष राहुल गांधी लगातार प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी पर हमला करते रहे हैं। राहुल गांधी का वार पीए मोदी ने मिजोरम से किया वादा पूरा नहीं किया। प्रधान मंत्री नेरेंद्र मोदी विधान सभाव चुना प्रचार के सिलसिले में मंगलवार को मध्य प्रदेश में हैं। तो कौंग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी मिजोरम में है। र उन्होंने चुनावी भाशन में संग और बीजेपी पर आरोब लगाते हुए कहा कि बीजेपी और आरेसेस के लोग हर संस्था में अपने लोगों को भर रहे हैं। वो अपने लोगों को राज्य पाल बना रहे हैं। वो भारत के समविधानिक धांचे पर हम्ला कर रहे हैं। मिजोरम के चंपाई में चुनाव जनसभा में राहुल ने कहा कि आरेसेस और बीजेपी को पता है कि वो अगला चुनाव नहीं जीत रहें। नहीं सिर्फ मिजोरम बलकि देश में उन्हें हार मिलने वाली है। उन्होंने कहा कि हर राज्य में BJP और RSS की एंट्री किसी न किसी स्थानिय सहयोगी के जरिये होती है। हमें दुख है कि मिजोरम में BJP का संबंद Mizo National Front से है। जिन्हों जिसने मिजोरम के लोगों की भाषा और संस्कृति को खत्म करने का काम किया है। साथ ही कांग्रेस अध्यक्ष ने दावा किया कि BJP RSS को सिर्फ कांग्रेस ही रोक सकती है। कांग्रेस अध्यक्ष ने एक बार फिर राफिल जील का मुद्दा उठाया और कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने नीजी तोर पर अनील अंबानी को 30,000 करोर रुपे दिये हैं। लेकिन उन्हों ने मिजोरम को उसका बकाया नहीं दिया। जबकि राज्य की कांग्रेस सरकार ने शांदार काम किया था। प्रधान मंत्री मोदी पर मिजोरम के साथ छलावा करने का आरोप लगाते हुए राहुल ने कहा कि इन्हों ने मिजोरम के लिए जो वादा किया था उसे पूरा नहीं किया। इस कारण कांग्रेस पर दबाव काफी भड़ गया है। हम मिजोरम को पुर्वुत्तर भारत का हब बनाना चाहते हैं। राहुल गांदी ने कहा दो हजार आठ में मिजोरम की प्रती व्यक्ति आमदनी सत्तावन हजार रुपे सालाना थी और आज ये सवा लाक रुपे हैं जो राश्रिय आउसत से 20 प्रतीशत जादा है। विजोरम उन चंद राज्यों में शुमार है जहां कांग्रेस सत्ता रूड है। यहां पर पिछले 10 सालों में कांग्रेस साशन में है। कंग्रेस अध्यक्ष ने यह कहा कि राश्रिय सतर पर बीजेपी, आरेसेस और कंग्रेस के बीच विचार धारा की लड़ाई है। कंग्रेस पार्टी का मानना है कि भारत को इसके लोग चलाते हैं और देश में विभिन संस्कृतियों को अपनी अभी व्यक्ति की आजादी होनी चाहिए। हमारा विश्वास है कि विभिन संस्कृति और भाशा के जरिये देश मजबूत होता है और हम इसका समर्थन भी करत हैं राहुल गांधी ने कहा पिछली बार जब मैं यहां आया था तो मैंने यहां मैडी कॉलेज बनवाने की बात कही थी मुझे खुशी है कि कॉंग्रेस ने राज्यों को पहला मॉडिकल कॉलेज और शोद संसादन देने का अपना वादा पूरा किया साथ ही यहे भी कहा कि कि हमने चमपाई में हर्टी कल्चर कॉलेज का निर्मान किया जिससे लोग बड़े स्तर पर बागवानी करने को प्रुचसाहित हों और खेती कर सकें कॉंग्रेस ने मिजोरम को पहला मेडिकल कॉलेज और रिसर्च सेंटर दिया उन्होंने कहा कि पिछले पांच सालों में खेती और बागवानी में 45 फेश्दी की व्रद्धी हुई है अन्नास की खेती में 900 फेश्दी का बंपर इजाफा हुआ कॉंग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी के अलावा बीजेपी में उनके सम्तकष अमित शाह भी आज मिजोरम में है और वहां की चुनावी रेली को संभोधित करने वाले है राज्य में 28 को हुने वाले मद्दान से पहले कॉंग्रेस और बीजेपी दोनों दल मत दाताओं क को अपने पक्ष में वोट करने के लिए लुभाने में जुते हैं। नोट को बैंक नहीं लेगी। इसके अलावा अगर किसी नोट पर नारे या फिर राजनितिक संदेश लिखा हुआ है तो उस नोट को भी बैंक नहीं लेगी। खुना भी जरूरी नहीं है। अगर आपके पास भारतिय करंसी का एक नोट है जो बीस फिस्दी से जादा कटा हुआ है तो आपको उस नोट की आधी रकम दी जाएगी। आरबी आई ने इस नियम को इसलिए लागू किया है क्योंकि कटे हुए नोटों को रिपेर करने में काफी खर्चा हो जाता है। पांचवा आरबी आई ने सोमवार को हुए बैठक में कहा कि वह सरकारी प्रति भूतियों की खरीद के जरीए बाइस नवंबर को अर्थ वविस्था में आठ हजार रुपै करोर रुपै डालेगा। इससे देश में NBFSC के नकदी संकट को दूर किया जा सकेगा और कारुबाई तेजी के लिए कर्द देने का काम शुरू किया जाएगा। जीमेल के खाते से नहीं होगी कोई गरबड़ी आरबियाई ने उठाया एक कदम नई दिल्ली अक्सर हमें यह देखने को मिलता है कि हर दिन किसी न किसी के साथ धोकाधारी हो रही है और यह धोकाधारी जीमेल खाते में लिंक भेज कर की जाती है जीमेल खाते में ऐसे ओफर्स का लालच दिया जाता है जिससे देखने के बाद जीमेल उपभोकता तुरंत उस लिंक पर क्लिक करता है और बाद में उससे उनकी नीजी जानकारिया मांगी जाती है यह जानकारी आपके बैंक खाते और आधार कार से संबंदित होती है और इसके साथ ही आपके मुबायल पर OTP भेज कर उस लिंक में प्रवेश करने को कहा जाता है इस तरह से किसी भी व्यक्ति को फसाया जा सकता है और बैंक में तूरंट पैसे निकाल लिये जाती है इस तरह की धुकधाड़ी को रोकने के लिए RBI की तरफ से एक कदम उठाया गया है जिसके तहत यदि ऐसे किसी जी में लिंक के माधियम से बैंक जहानकारी मांगी जाती है और मुबायल OTP पर भेजा जाता है तो उस OTP को पहुचने से पहले ही ब्लॉक कर दिया जाएगा और जिस बैंक खाते से लिंक मुबायल नंबर पर OTP भेजा गया है उस बैंक के कस्टमर रिपोर्ट सर्विस द्वारा कॉल करके पूचा जाएगा कि क्या आपने अपने बैंक खाते से किसी अन्य बैंक खाते में पैसे ट्रांसफर कर रहे हैं यदि व्यक्ति ऐसी ट्रांसे से मना करता है तो तुरंत उसी लिंक के माध्यम से दोकधारी करने वाले व्यक्ति की सभी जानकरिया प्राप्त कर ली जाएंगी Mind the Newsroom की रिपोर्ट Thank you for watching our video अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर करें और हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले